हेलो मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? आज हम लोग करने जा रहे हैं Maharashtra board का marathi का sulabhbharti का थर्ड स्टैंडर्ड lesson नंबर फोर, वारांचे गाणे। वारांचे मतलब डेज ऑफ द वीक, गाणे मतलब गाने, सॉन्ग्स। गाणी गप्पा गोष्टीच्या, सोमवार आमच्या आवडीचा। गाणी मतलब सॉन्ग, गप्पा मतलब टॉक, बात करना, गोष्टीचा मतलब स्टोरी सुनाना, सोमवार मतलब मंडे, आमच्या मतलब हमारा, आवडीचा मतलब पसंदीदा। अब यहाँ पे देखिए एक गर्ल खड़ी है, पूरे क्लासरूम बैठे हैं और यहाँ पे गर्ल स्टोरी सुना रही है या सॉन्ग सुना रही है। सॉन्ग भी ना सुना सकती है, स्टोरी भी सुना सकती है। तो यहाँ पे बता रहे हैं कि सोमवार के दिन हम लोग सॉन्ग सुनते हैं और बातचीत करते हैं, टॉक करते हैं और गाने सुनते हैं, स्टोरी सुनते हैं। सोमवार जो है हमारे पसंद का दिन है। कृतीतून परिसर शिकण्याचा, मंगळवार असे निरीक्षणचा। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ये बच्चे जो है ऑब्जर्व करते हैं, यहाँ पे कुछ चेकिंग कर रहे हैं, ऑब्जर्व कर रहे हैं, कुछ सीख रहे हैं, कुछ चेक कर रहे हैं। कृतीतून मतलब एक्शन, परिसर मतलब एनवायरनमेंट, शिकण्याचा मतलब सीखना, मंगळवार मतलब ट्यूसडे, निरीक्षणाचा मतलब ऑब्जर्व। अब इस दिन मंगलवार के दिन क्या करते हैं? मंगलवार के दिन अपने आजू-बाजू की जो परिसर है, जो एनवायरनमेंट है, हमारे आजू-बाजू की जो चीज़ें हैं उसमें ऑब्जर्व करते हैं और उसको चेक करके, ऑब्जर्व करके उसमें से सीखते हैं, लर्न करते हैं, सीखते हैं। तो ये देखिए यहाँ पे बच्चे कुछ ऑब्जर्व कर रहे हैं, कुछ चीज़ों को, अपने आजू-बाजू चीज़ों को और सीख रहे हैं। कागद माती विविध रंग, बुधवारी आम्ही त्यातच दंग। अब यहाँ पे देखिए बच्चे क्या कर रहे हैं, यहाँ पे कलरिंग करते हैं, ड्राइंग कर रहे हैं, पेंटिंग कर रहे हैं, खेल रहे हैं। कागज मतलब पेपर, पेपर, माती मतलब क्ले, विविध रंग मतलब अलग-अलग कलर्स, बुधवारी मतलब वेंसडे, आमी मतलब हमारा, दंग मतलब हम लोग दंग रह जाते हैं, क्योंकि वेंसडे के दिन बच्चे क्या करते हैं, कागज मतलब ड्राइंग करते हैं और क्ले से खेलते हैं, अलग-अलग कलर्स की देखिए ड्राइंग कर रहे हैं, पेंटिंग कर रहे हैं, कलरिंग कर रहे हैं। तो ये सब बच्चे वेंसडे के दिन करते हैं और क्ले के साथ खेलते हैं और बहुत दंग रह जाते हैं।
भाषणासाठी जितू उभा गुरुवारी जमली बालसभा। भाषणासाठी मतलब भाषण देने के लिए। जीतू एक लड़के का नाम है। उभा मतलब उठा, गुरुवारी मतलब थर्सडे, जमली मतलब लग गई बाल सभा। ये देखिए यहाँ पे बच्चों की बाल सभा लग गई है और यहाँ पे जीतू खड़े होके भाषण दे रहा है और बच्चे उसको सुन रहे हैं। तो यहाँ पे बच्चा बता रहा है कि थर्सडे के दिन हमारी बाल सभा जमती है और उसमें देखिए जीतू यहाँ पे भाषण दे रहा है। पाने फुले जंगल सफरी सहलीला जाऊ शुक्रवारी। यहाँ पे पाने मतलब लीव्स, फुले मतलब फ्लावर्स, जंगल सफारी मतलब जंगल में पिकनिक करने जा रहे हैं, सहलीला मतलब क्लास के साथ, जाऊ मतलब जाना, शुक्रवारी मतलब फ्राइडे के दिन। देखिए यहाँ पे फ्राइडे के दिन बच्चे अपने क्लासरूम सब बच्चों के साथ, क्लासमेट्स के साथ, सब बच्चों के साथ मिलकर जंगल में जा रहे हैं पिकनिक मनाने। और वहाँ पे क्या देख रहे हैं, पाने मतलब लीव्स देख रहे हैं, फूल देख रहे हैं, अलग-अलग तरह के फ्लावर्स, फूल। जैसे हम लोग जाते हैं ना जंगल में तो अलग-अलग तरह के तरह तरह के फूल और फ्लावर्स हमें देखने को मिलते हैं। वैसे यहाँ पे बच्चे क्लास के साथ पिकनिक मनाने गए और उधर अलग-अलग किस्म के लीव्स, फ्लावर्स वहाँ पे देख रहे हैं। खेळण्यात आनंद वाटे भारी, कवायत आमची शनिवारी। खेळण्यात मतलब खेलने में बहुत आनंद आता है। कवायत मतलब एक्सरसाइज, शनिवारी मतलब सैटरडे के दिन। अब बच्चे देखिए यहाँ पे क्या कर रहे हैं, एक्सरसाइज कर रहे हैं सब बच्चे। तो यहाँ पे बच्चा बता रहा है कि हम लोग शनिवार के दिन खूब खेलते हैं, आनंद लेते हैं और एक्सरसाइज करते हैं। शनिवार के दिन हम सब ये चीज़ें करते हैं अपने स्कूल में। यहाँ पे बच्चे अपने स्कूल के दिन के बारे में बता रहा है कि मंडे के दिन क्या करते हैं, ट्यूसडे के दिन क्या करते हैं, वेंसडे के दिन क्या कर, वो सब बच्चा अपने स्कूल की बातें बता रहा है। जैसे यहाँ पे बता रहा है कि सैटरडे के दिन हम लोग एक्सरसाइज करते हैं, पीटी में करते हैं ना आप लोग भी एक्सरसाइज। और खूब पीटी में हम लोग क्या करते हैं, तरह तरह की खो खो, कबड्डी, सब जो गेम्स करते हैं वो सारी गेम्स बता रहा है कि हम सब करते हैं गेम्स और बहुत मज़ा आता है शनिवारी के दिन। शाळेला सुट्टी रविवारी मित्र येते खेळायला घरी। अब यहाँ पे बच्चा बता रहा है कि शाळेला मतलब स्कूल से सुट्टी मतलब हॉलीडे, रविवारी मतलब संडे के दिन। यहाँ पे बच्चा बता रहा है कि शाळे से मतलब स्कूल से हमें संडे के दिन छुट्टी रहती है और मित्र मतलब दोस्त हमारे घर पे आते हैं और आके खेलते हैं और खूब मज़ा करते हैं। यहाँ पे जो ये जो पोयम है बच्चों, वो डेज़ ऑफ द वीक के लिए है। इसमें बच्चा अपने स्कूल के डेज़ के बारे में बता रहा है कि मंडे के दिन हम लोग खूब गाते हैं, बातचीत करते हैं एंड हम लोग सॉन्ग गाते हैं और स्टोरी टेलिंग होता है। और ट्यूसडे के दिन हम लोग परिसर में आजू बाजू में ऑब्ज़र्व करते हैं चीज़ों को। ऑब्ज़र्व करने के बाद हम लोग सीखते हैं, उनसे देखते हैं। और फिर बुधवारी के दिन हम लोग कलर्स और पेपर से, क्ले से हम लोग, क्ले से हम लोग अलग अलग शेप्स बनाते हैं, कागज़ से और कलर से ड्राइंग्स करते हैं, पेंटिंग करते हैं एंड बुधवारी के दिन बहुत दंग हो जाते हैं। और थर्सडे के दिन क्या करते हैं बच्चे? भाषणासाठी बालसभा मतलब जो असेंबली इकट्ठी हुई है, तुम लोग की भी, आप लोग की भी असेंबली इकट्ठी होती है, वैसे इन लोग की भी असेंबली इकट्ठी हुई है। और भाषण मतलब जैसे स्पीच देती है ना, वैसे वो एक लड़का उठ के स्पीच दे रहा है। एंड फ्राइडे के दिन पाने फूले सब देखने के लिए वो लोग जंगल में पिकनिक मनाने जा रहे हैं और सब वहाँ पे पाने फूले तरह तरह के फ्लावर्स, ट्रीज़ और फ्रूट लीव्स वगैरह सब देखने के लिए जा रहे, गए हैं। खेळाचा आनंद अभी ये बता रहा है, यहाँ पे सैटरडे के दिन हम लोग खेलते हैं, एक्सरसाइज करते हैं, खूब खेलते हैं पीटी के पीरियड में और आनंद लेते हैं। और संडे के दिन तो सबको छुट्टी रहती है बच्चों, आप लोग को भी छुट्टी होगी तो संडे के दिन छुट्टी रहती है और मित्र हमारे घर में खेलने के लिए आते हैं। तो यहाँ पे हमारा लेसन समाप्त हुआ। तो कैसा लगा हमारा, मेरा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए, जैसे दूसरे बच्चे भी इसका आनंद उठा सकें। और मैंने marathi के पहले लेसन्स भी एक्सप्लेन किए हैं, आपको चाहिए तो मेरे वीडियोस आप देख सकते हो। थैंक यू, बाय बच्चों।